नमस्कार, स्वागत है आप सभी का R9 टीवी देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ पंकज रौतेला। बात होगी फेस टू फेस की, दो चेहरे आमने सामने होंगे। पहले CAA और एनआरसी पर हंगामा हुआ, कहीं प्रदर्शन तो कहीं तोड़फोड़, कई शहरों को भारी नुकसान भी हुआ है। अभी CAA पर हुए हंगामे को लेकर जो बहस चल रही थी वो थमी नहीं, जो सियासत हो रही थी वो रुके नहीं। एक और भारत बंद का ऐलान हो गया है। विपक्षी पार्टियों के साथ ही वामदल इसमें शामिल हैं। ट्रेड यूनियन सरकार की नीतियों के खिलाफ सड़क पर उतरने को तैयार। इसी का नतीजा है कि 10 केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने 8 जनवरी यानी कल राष्ट्रव्यापी हड़ताल का ऐलान किया है और दावा किया जा रहा है कि इस बंद में 25 करोड़ लोग शामिल होंगे। आज इसी पर फेस टू फेस होने वाला है। दो मेहमान हमारे साथ जो आज रहने वाले हैं आमने सामने, उनसे आपका परिचय कराते हैं। सबसे पहले कैप्टन आई सिंह बीजेपी से रहने वाले हैं, बालकृष्ण कांगो साहब रहने वाले हैं सीपीआई से। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। पहले CAA और एनआरसी पर हंगामा, कहीं प्रदर्शन तो कहीं तोड़फोड़, कई शहरों में भारी नुकसान हुआ और अभी CAA पर हंगामे पर हो रही सियासत थमी भी नहीं कि एक और भारत बंद का आह्वान हो गया। विपक्षी पार्टियों के साथ ही वामदल, ट्रेड यूनियन सरकार की नीतियों के खिलाफ हैं। इसी का नतीजा है कि 10 केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने 8 जनवरी को राष्ट्रव्यापी हड़ताल का ऐलान किया है और दावा किया जा रहा है कि इस बंद में 25 करोड़ लोग शामिल होंगे। यूनियनों ने सरकार की नीतियों के खिलाफ हड़ताल का आह्वान किया है, जिस हड़ताल में बैंकिंग, कोयला, तेल, डिफेंस, पब्लिक सेक्टर और ट्रांसपोर्ट क्षेत्र के कर्मचारी हिस्सा लेने जा रहे हैं। अब आपको बताते हैं कि आखिर मांगें क्या हैं। मिनिमम वेज को इक्कीस हजार रुपये करने की मांग, सभी के लिए उच्च बेसिक पेंशन, श्रम सुधार पर त्रिपक्षीय चर्चा, लाभकारी सार्वजनिक क्षेत्र के उपकरणों के निजीकरण पर सरकार के फैसलों को वापस लेना शामिल है। अब अगर बात करें इसमें होने वाले नुकसान की, तो बैंक कर्मचारी और अधिकारियों के बैंक हड़ताल में शामिल होने से बैंकिंग सेवाओं पर काफी असर पड़ सकता है। बैंकों की कई शाखाएँ बंद रह सकती हैं, एटीएम सेवाएँ प्रभावित हो सकती हैं, लेकिन नेट बैंकिंग सामान्य रूप से कार्य करने की संभावना है। तो सरकार की नीतियों के खिलाफ एक बार फिर गोलबंदी की जा रही है। देश की अर्थव्यवस्था का हाल किसी से छिपा नहीं है। एक दिन की हड़ताल का मतलब क्या होता है? क्या कोई इसे समझेगा या समझाने की कोशिश करेगा? हाल ही में देश में हुए प्रदर्शनों में काफी नुकसान हो चुका है, तो एक बार फिर भारत बंद का ऐलान भी हो चुका है। Bureau report, R nine TV.
तो हाल ही में देश में प्रदर्शन हुआ और इस देश में प्रदर्शन का मतलब सिर्फ प्रदर्शन करना नहीं है, उसमें तोड़फोड़ भी शामिल होता है, उसमें चक्का जाम भी शामिल होता है, आगजनी शामिल होती है। ऐसे ही प्रदर्शन इस देश में अब होते हैं, शांति तो कहीं है ही नहीं। अब सरकार की नीतियों के खिलाफ ये ट्रेड यूनियनों की हड़ताल, जिसमें किसान भी शामिल है, जिसमें बैंक भी शामिल है, यानी कि आम लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और देश को नुकसान होगा। आर्थिक स्थिति देश की क्या है ये पूरा हिंदुस्तान जानता है। इसी पर आज आमने सामने जो मेहमान हैं उन, उनमें से सीधे हम चर्चा की शुरुआत कर रहे हैं बालकृष्ण साहब से। बालकृष्ण जी, अक्सर ये देखा जाता है कि जो भी ट्रेड यूनियन या सरकार के खिलाफ, सरकार की नीतियों के खिलाफ जो भी हड़ताल पर जाता है उसमें वाम दल शामिल होते हैं, चाहे वो डायरेक्ट ना हो इनडायरेक्ट जरूर होते हैं। ये हड़ताल से जो नुकसान होगा उसका जिम्मेदार कौन होगा, आम जनता को जो परेशानी होगी उसका जिम्मेदार कौन होगा, और ये हड़ताल आखिर है किस लिए? प्लीज।
देखिए, ये बोलना बहुत ठीक नहीं है कि ये हड़ताल कुछ चार पांच दिन में कुछ लोगों ने सोच के की है। पिछले एक साल के इससे तैयारी चल रही थी। जंतर मंतर पे जब सब यूनियन की एक बहुत बड़ी रैली हुई थी, उसमें यह ऐलान किया गया था कि अगर गवर्नमेंट अपनी नीतियों को नहीं बदलेगा, आर्थिक सुधार नहीं लाएगा, तो मजदूरों को हड़ताल करनी पड़ेगी और उसी वक्त से आठ तारीख की नोटिस दी गई थी। उसके बाद ट्रेड यूनियंस ने अलग अलग स्तर पर शहरों में मीटिंग ली, यूनियंस में मीटिंग ली, मजदूरों के साथ साथ किसानों की मीटिंग हुई। इसलिए 175 किसान संघों ने भी ग्रामीण भारत बंद बंद का ऐलान किया है। और जिस तरह से यूनिवर्सिटी और अन्य जगह पर सरकार हमला कर रही है, फीस बढ़ा रही है, उसके लिए बहुत से स्टूडेंट्स यूनियन ने भी कल बंद का ऐलान किया है। तो बहुत बड़े पैमाने पर देश की जनता सरकार की नीतियों से नाखुश है और ये नाखुश है ये बताने के लिए कल की हड़ताल होने वाली है।
जी
अब मैं नुकसान की बात करेंगे तो नुकसान के लिए जिम्मेदार तो सरकार है। देखिए, सरकार ने बीएसएनएल के जिस तरह से बीएसएनएल और एमटीएनएल के जिस तरह से बैंड बजाया है, दोनों दोनों नुकसानी में है और नब्बे हजार से ज्यादा लोगों को वीआरएस दिया गया है।
जी।
एयर इंडिया की हालत आप जानते हैं। आज आप जानते हैं कि प्रॉफिट में रहने वाली बीपीसीएल जैसी कंपनी को भी सरकार बेचने के लिए तैयार हो रही है। तो बैंकों का नुकसान तो आपको मालूम है, एनपीए बढ़ रहा है और कई दिनों से हम लोग मांग कर रहे हैं कि एनपीए बढ़ाने वाले लोगों के नाम सरकार पब्लिकली सबको बताए, लेकिन सरकार वो बताने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसे कई मुद्दे हैं।
ठीक ठीक। कैप्टन आई सिंह साहब, आपने आपने ये बातें सुनी हैं, जवाब दीजिएगा, क्या जवाब है ये? हालांकि एक दिन में तय नहीं हुआ, जैसे सर ने बोला, ये पहले से रणनीति बनाई गई थी। अगर जो मांगे हैं वो नहीं मानी गई, जो सुधार लाने की बात हो रही है, अगर सुधार नहीं आया तो 8 जनवरी को हड़ताल होगी। प्लीज सर।
पंकज जी, ये वाम दलों का शुरू से ही रहा है कि विरोध करना। इन्होंने कभी देश के लिए कभी खुशहाली नहीं देखना चाहिए। आज ये सरकार कुछ अच्छा कर रही है तो वो इनसे हजम नहीं हो रहा है। हम आपको थोड़ा सा पीछे ले चलेंगे, कोई 20-25 साल पीछे ले चलेंगे कि आपने देखा होगा कि बंगाल का सबसे ज्यादा खुशहाल क्षेत्र था जहां पर इनका शासन हुआ करता था। वो इंडस्ट्रियल के मामले में सबसे ज्यादा बंगाल आगे था और सरकार इन वाम दलों की थी, कम्युनिस्ट की शुरू से वहां रही है, सीपीआई। तो इन्होंने वहां का क्या हाल आज बना के रख दिया। वहां सारी इंडस्ट्रियल खत्म हो चुकी है, आज वहां भुखमरी के कगार पे सारी पब्लिक पहुंच चुकी है, आज वहां आगजनी हो रही है, आज वहां हिंसा हो रही है। तो इन, क्योंकि ये लेनिन को मानने वाले लोग हैं, ये कभी इस देश को अपना मानते ही नहीं है, इसलिए देश, देश की विचारधारा से ये बहुत दूर हट चुके हैं। इन्हें देश की खुशहाली।
कांगो साहब, क्या ये सच है? क्या ये सच है?
देखिए, ये आरएसएस और उनको मानने वाले लोगों का ये बहुत पुराना खेल है। जब इस देश का मजदूर आजादी के लिए लड़ रहा था तो ये घर में बैठे थे। जब इस देश का मजदूर ये बात कर रहा था कि ये देश मजदूरों के लिए चलाया जाए, इस देश में राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, जब इन लोगों ने संगठन बना के नारा दिया कि मजदूरों का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, मतलब मजदूरों को अराष्ट्रीय समझने वाले, देशभक्त नहीं समझने वाले ये लोग हैं, इनसे हम क्या उम्मीद करें। अभी मेरे भाइयों को मैं इतना ही बताना चाहता हूं कि उनका जो संगठन है भारतीय मजदूर संघ, उसने परसों ही ऐलान किया है कि सरकार के नीति के खिलाफ और गलत कदम के खिलाफ वो आंदोलन करेगा। तो मैं ये पूछना चाहता हूं, हमारी बात छोड़ दीजिए, आप बीएमएस की बात क्यों नहीं मानते कि सरकार की गलत नीति है और उसके लिए वो बीएमएस आंदोलन कर रहा है, उनको क्यों नहीं समझाते कि भाई सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, आप आंदोलन मत कीजिए।
जी कैप्टन आईजी, आप चुप क्यों हैं? आप क्यों चुप हैं?
नहीं, मैं मैं इन, इन, इनकी बात का बिल्कुल हमारे पास पूरे जवाब है।
धड़ाधड़ जवाब दीजिए ना, और आप जवाब मांगिए।
आप हमारी सरकार की योजना देखिए, हमने जो है ना महिलाओं को धुएं से मुक्त कराया, चूल्हे हमने क्या गरीब, कोई गरीब देख के दिया कि इसको देना है नहीं देना है। हमारी जितनी योजना चल, योजना आज की तारीख में चल रही है वो पूरी गरीबों के लिए है, किसी अमीर के लिए योजना नहीं है।
जी बालकृष्ण जी, आप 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 रोक के आप सवाल कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं क्या किया, क्यों मजबूर है हड़ताल के लिए, प्लीज।
और हर जगह आप ये आ, आप ये देखिए कि जो भी योजना सरकार चला रही है वो सब गरीबों के लिए। आज किसानों को हमने दिया, किसानों को आज दिन तक किसी ने नहीं दिया। आज हर किसान को हम छह हजार रुपए हर किसान को साल के दे रहे और अभी दोबारा फिर बढ़ाए गए उनके।
जी
तो किसानों को हम दे रहे, किसी ने बढ़ा। गन्ना किसान, गन्ना किसान इतना परेशान रहता था कि उसको कभी टाइम से उसका जो है ना पेमेंट नहीं होता था और उसका समर्थन मूल्य आज बढ़ा के हमने 300 से ऊपर किया है। जो एक सौ सवा सौ रुपए हुआ करता था वो भी किसान को कभी टाइम से नहीं मिलता था। किसान गन्ना बोना छोड़ चुका था। आज हमारे राज्य में किसान गन्ना की जो खेती करता है उससे 10 गुना आज वो अपनी फसल बढ़ा रहा है और आज वो खुशहाल है गन्ना किसान। मगर इन लोगों को वो चीज पसंद नहीं आ रही है कि देश में खुशहाली कैसे। आप देखिए कि जेएनयू एक इतना अच्छा इंस्टीट्यूट है कि उसमें जो है ना अच्छे बच्चे पढ़ के निकलते हैं। हमारे बहुत अच्छे अच्छे मंत्री आज जो हमारी सरकार में बहुत उससे निकले हैं, मगर उस टाइम वो जेएनयू बहुत अच्छा हुआ करता था।
बालकृष्ण जी, आपके सवालों का जवाब नहीं आया शायद, आप पूछ सकते हैं प्लीज।
अरे भाई, हमेशा सवालों से भागना ये उनकी आदत है, तो ये कोई नई बात नहीं है।
जी।
देश की अर्थनीति के बारे में वो कुछ नहीं बोल रहे हैं।
हम्म।
आप समझ लीजिए, देश में अनएम्प्लॉयमेंट 50 साल में जितनी नहीं थी उतनी बढ़ गई है।
जी।
देश में पूंजी नहीं आ रही है, एक्सपोर्ट कम हो रहे हैं। जिस एग्रीकल्चर की खेती की बात कर रहे हैं, 175 संगठन कल किसानों के हड़ताल में उतरने वाले हैं, क्योंकि एग्रीकल्चर का ग्रोथ ये दो, दो परसेंट से भी नीचे आ गया है। उसीलिए किसानों की खुदकुशी बिल्कुल रोकी नहीं है। इन्होंने ऐलान किया था कि 2022 में हम किसानों की आमदनी दुगनी कर देंगे, लेकिन दुगनी तो छोड़ दो, जो है वो भी रुकनी नहीं, रुकने वाली नहीं है।
आज ये इस नहीं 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 नहीं, आज आज किसान आज किसान हर हर तरह से किसान खुशहाल है।
तो ये, ये सीधी, अब जिस चूल्हे की उन्होंने, जिस चूल्हे की बात उन्होंने की, जो जिस, जिस चूल्हे की बात वो कर रहे हैं, हाँ देखिए,
किसान के लिए जितनी योजना हम चला रहे हैं किसी सरकार ने नहीं चलाई। और हमारा कार्य, हमारे कार्य पांच साल के कार्यकाल में जो है ना आम जनता खुश है।
वो अब कल मालूम हो जाएगा, कल, कल मालूम हो जाएगा, कल।
आप साठ सालों से जिनको देखते आए उनकी कमियां देखिए, उन्होंने इस देश को कहां से कहां ले जाके पहुंचा दिया और जनता ने उनको कहां से कहां पहुंचा दिया।
अरे हमारी, मैं तो, मैं ये कहूंगा कि मजदूरों की, मजदूरों की और किसानों की बात छोड़ दीजिए।
हमने कुछ किया है तभी हमने अगर भारतीय जनता पार्टी ने माननीय नरेंद्र मोदी जी ने आज कुछ किया है जनता के लिए तभी उनको जन, जनता दोबारा लेके आई है। और हमारी जो योजना है वो देश हित में है, गरीब के लिए है, सबके लिए है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का नारा है सबका साथ सबका विकास, तो उसी रास्ते पे हमारी पार्टी चल रही है और हम कहीं से कहीं पीछे नहीं हट रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, और नारों पे तो चल रहे हैं, नारों पे तो जिंदा है।
हम सब
2 करोड़ जॉब देने की बात थी, डिमोनेटाइजेशन नोटबंदी के बाद 15 लाख रुपए देने की बात थी। ये तो सब नारे पे तो चल रहा है, नारेबाजी पे तो काम चल रहा है, असलियत ग्राउंड पे तो कुछ नहीं है। उसीलिए प्रधानमंत्री कल जो है देश के सभी गरीब लोगों को बुलाकर उनके साथ मीटिंग लेकर बोल रहे थे कि भाई निवेश कीजिए, निवेश कीजिए, डरिए मत, देश अच्छा तरक्की कर रहा है। लेकिन वो निवेश करने को तैयार नहीं है।
कभी नहीं, कब ऐसा ए, ए, हम आप कभी नहीं हमारे ऐसा ऐसा कभी नहीं कि हमारे यहां डर रहे हो।
उसीलिए कल आपने देखा होगा कि बड़े बड़े फोटो निकाले गए हैं।
आज हमारे देश अंतरराष्ट्रीय लेवल में देखिए कितने अच्छे सुधरे। आज जो है ना इन प्रधानमंत्री का जो है ना पूरे वर्ल्ड में बड़े सम्मान के साथ नाम लिया जाता है।
अरे वो सम्मान, वो देश का बाजार जिसका अच्छा है उसका तो सम्मान से नाम लिया जाएगा, उसका कोई फायदा देश को मिलना चाहिए ना, देश का क्या फायदा है?
ऐसा कभी कभी हुआ नहीं है। बा, बाजार कहीं का बाजार बाजार किसी एक एक जो है ना उसके हिसाब से नहीं चलता, बाजार चलता अंतरराष्ट्रीय हिसाब से।
अरे देश बाजार, हिंदुस्तान इतना बड़ा बाजार है कि प्राइम मिनिस्टर कोई भी हो उसको रेस्पेक्ट दिया जाएगा।
तो अंतरराष्ट्रीय हिसाब से जो बाजार है वो हमारा बहुत अच्छा चल रहा है। नहीं ये ये
यह हिंदुस्तान की ताकत है। अरे मुझे याद है 2014 में ये कहते थे कि हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, हमारी ताकत है, डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करते थे। और वही 5 साल के बाद जब इनको हिसाब देने की बात आ गई तो उन्होंने कहा कि आबादी बहुत बढ़ रही है, उसके लिए देश की तरक्की नहीं हो रही है, उसके लिए फैमिली प्लानिंग की बात कर रहे हैं। तो इधर से उधर खुदिया मारना, शब्दों का खेल खेलना, ये तो उनका पुराना गांव है, इसीलिए तो मजदूर आंदोलन कर रहा है।
पा, पा, पॉपुलेशन पॉपुलेशन कंट्रोल भी जरूरी है।
पॉपुलेशन भी कंट्रोल ज़रूरी है।
अरे अरे पॉपुलेशन कंट्रोल तो लोगों की हालत सुधरेगी तो पॉपुलेशन कंट्रोल होगा।
अगर आ, आप आपके घर में आप आपके घर में रहने की पाँच लोगों की जगह आप सौ कहाँ से बसा लोगे उसमें है?
अरे लेकिन 2014 में फिर क्या हुआ था? 2014 में क्यों डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात कर रहे थे? क्यों बोल रहे थे कि आबादी बढ़ रही है, उसके लिए देश की, देश का फ़ायदा होगा? ये 2014 में हम नहीं, आपके ही प्रधानमंत्री जी कह रहे थे।
जो बोला गया है तो उसके हिसाब से सही होना चाहिए मगर ये नहीं है ये नहीं है कि आप अननेसरी घुसपैठियों को बसा लो।
अरे फिर 2019 में गाना क्यों बदल दिया? 2019 में गाना 2019 में गाना क्यों बदल दिया?
अननेसरी घुसपैठियों को आप बसा लो आपने घुसपैठियों को बसा लिया जो करोड़ों करोड़ों के हिसाब से आपने बसा लिया।
अरे कितने घुसपैठ, हम सीधा सवाल ये पूछते हैं कि कितने घुसपैठिए आए थे, हिसाब दो।
आपका आपका आप, आपका दिल उनके लिए पसीज रहा है।
कितने घुसपैठिए कितने घुसपैठिए आए थे उसका जवाब दो।
आप आपको प्रॉब्लम आपको प्रॉब्लम उससे नहीं है।
अरे डर गए आप।
आपको प्रॉब्लम सिर्फ़ इससे है कि मोदी जी आज अच्छा कुछ कर रहे हैं।
एनआरसी एनआरसी के लिए खुदिया मार रहे थे, उसमें 12 लाख हिंदुओं का नाम आते ही आप डर गए और भाग गए वहाँ से।
आज मोदी जी देश के लिए आज मोदी मोदी जी के लिए देश जो है ना कह रहा है कि एक प्रधानमंत्री हमें मिला है। आज मोदी जी का नाम देश ले रहा है।
अरे क्या बोल रहे हैं?
आज देश जो है ना मोदी जी के कहने अनुसार चल रहा है।
आप लीजिए, भजन करना तो आपका काम है, भक्ति करना, भजन करना ये आपका काम है, करने दीजिए।
आज हर क्षेत्र में मोदी जी ने जो है ना तरक्की की है। आज हमारा देश हर हर क्षेत्र में आगे जा रहा है। वो बात आप लोगों से हजम नहीं हो रही है। इसलिए आप, आपकी जो रणनीति शुरू से रही है, आप उसी पे चलना चाहते हैं। जैसे आपने बंगाल को खत्म किया, असम को खत्म किया, आप हर जगह से खत्म हो गए।
अरे कसम,
आज आपकी गिनती उंगलियों पे भी नहीं रही। आप
अरे तीस हजार करोड़ रुपए नैनो को देके बंगाल से नैनो लेकर तीस हजार करोड़ गुजरात का लेकर वो फैक्ट्री गुजरात में लेके गए। अब एक वहां पर एक भी गाड़ी नहीं निकल रही है, फैक्ट्री बंद हो गई है। तीस हजार करोड़ रुपए का गुजरात के जनता का नुकसान हो गया और ये मजा कर रहे हैं और ये डेढ़ डेढ़ ये डेढ़ डेढ़ लाख रुपए का गॉगल देख के सूर्य ग्रहण देख रहे हैं।
ने, नैनो ने, ने, नैनो नैनो को किसने भगाया? नैनो को किसने भगाया? नैनो के नैनो का प्लांट नैनो का प्लांट लगने से पहले ही आप लोग ने वहाँ हड़ताल है और दुनिया भर की वहाँ जो है ना बंद से
किसको बना रहे हैं आप? किसको गोली मार रहे हैं? अरे मैं सीधा देखिए, तीस हजार करोड़ रुपए टाटा को दिए थे वो नैनो फैक्ट्री का गुजरात में क्या हुआ ये मेरे को बताइए। तीस हजार करोड़ रुपए दिए आपने गुजरात के जनता के, कितनी गाड़ियां निकल रही है नैनो की मुझे बताइए आज।
इन, इन, इंडस्ट्रियल है अपना लगा रही उसको जो उसका चलेगा उस हिसाब से चलाएगी।
अरे क्या निकाल रही है? एक भी नहीं निकाल रही है, एक भी गाड़ी नहीं है।
ये इंडस्ट्रियल सरकार सर, ये सरकार का काम नहीं है।
पूरे साल में एक गाड़ी बेची गई, पूरे साल एक गाड़ी बेची गई।
गाड़ी बेचना और बनाना है सरकार का काम नहीं है ये इंडस्ट्रियल का काम है।
आप राहुल बजाज जी को पूछिए, किरण शॉ मुजुमदार को पूछिए, ये गरीब लोग नहीं है, ये इंडस्ट्रियलिस्ट है जिनके लिए आप जो है टैक्सेस कम कर रहे हैं, लेकिन वो भी फिर बोल रहे हैं कि इस सरकार की नीतियों की बजाज बोलनी चाहिए।
अब कितनी राहुल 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 बजाज तो शुरू राहुल बजाज की जो भाषा है वो शुरू से कांग्रेस की भाषा रही है।
ये आपको लगता है?
राहा, रा, आपको नहीं लगता है राहुल बजाज के आप कहीं भी स्टेटमेंट देख ले आज से नहीं बहुत पहले से।
जी।
अरे क्यों देख ले भाई, वो इंडस्ट्रियलिस्ट है, वो पहले इंडस्ट्रियलिस्ट है।
राहुल बजाज को कहा राहुल बजाज ने जो स्टेटमेंट दिए है वो उसमें कहां आपको सच्चाई लगती है?
कैप्टन आई सिंह जी,
अरे वो सच बोल रहे हैं।
आज राहुल राहुल बजाज के अलावा और भी उद्योगपति है उन्होंने कभी कोई इस तरह से बोला तो ये गुने चुने लोग हैं।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए सर, प्लीज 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 प्लीज। आ, आप दोनों काफी वरिष्ठ हैं, ये आप लोग भली भांति जानते होंगे और समझते होंगे एक दिन की हड़ताल से कितना बड़ा नुकसान होता है, ये आप जानते हैं ना कैप्टन आई जी, आप जानते हैं ना इस चीज को कितना नुकसान होगा, और बालकृष्ण जी आप भी जानते होंगे।
वो वो इन ये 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 इससे
अरे देखिए भाई, देखिए बात, देखिए बात,
ये इससे इनको फ़र्क नहीं पड़ता। इनकी तो सोच ही है कि इस देश इसको
इसमें,
अरे
देश को
इसमें इस हड़ताल में बैंकिंग,
ये ये लोगों की नीति से
दो देश
सेल,
बंद
को तोड़ फोड़
डिफेंस, पब्लिक
क्यों करना बड़ा
कराना, देश में
सेक्टर ट्रांसपोर्ट
हिंदुस्तान के भरपूर।
हड़ताल कराना, देश को बंद करा देना,
हड़ताल शामिल है।
अरे भाई,
देश में मारपीट कराना, खून खराबा कराना, ये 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 तो इन, ये ये तो इनका चरित्र है, ये तो इनका चरित्र है।
अरे देश में दंगे धोपे करना, जनता को धर्म के नाम पे झगड़ा करना, ये मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि एक CAA कानून लाकर इन्होंने देश में कितने दंगे धोपे करवाए, कितना नुकसान करवाया।
इस चरित्र से ये इस इस चरित्र की वजह से ये आज दिन तक जो है ना बढ़ नहीं पाए। आज आज बा, आज वामपंथी आज वामपंथी रहे कहाँ हैं?
आप देखिए, ये जेएनयू में फ़ीस बढ़ाकर उन्होंने कितना नुकसान करवाया।
वामपंथियों का जो चरित्र रहा है उससे खत्म हो चुके हैं।
नुकसान करवाना तो इनका खेल है।
आज वामपंथियों का कहीं नाम नहीं रहा है।
अरे छोड़ो नाम नहीं तो डरते क्यों हो?
अब यह है क्योंकि ये ले, ये लेनन ये लेनन समर्थक है, ये इस देश के समर्थक नहीं है, इनके आदर्श लेनन है, तो ये लेनन के हिसाब से चलने वाले लोग हैं।
तो कल समझ में आ जाएगा ना। अगर अरे मैं मैं क्या बोल रहा हूँ भाई, मैं इनका
ये देश की इनकी सोच है ही नहीं। ये ये प्रेजेंट करते हैं चाइना को।
इनको अरे लेनिन मरकर लेनिन मरकर सौ साल हो गए, लेनिन के बाद कई लीडर आए, इनको लेनिन के सिवा नाम ही नहीं मालूम, ये बुरी बात है।
आदर्श तो आप
मैं ये बता रहा हूँ कि ये अगर कह रहे हैं कि हमारे साथ कोई नहीं है तो कल बंद होगा नहीं, क्यों डर रहे हो आप इतने? सब जनता आपके साथ है, खुशहाल है तो कल बंद होगा नहीं, तो क्यों डर रहे हो?
नहीं, हम तो नहीं डर रहे, हम नहीं डर रहे, हम नहीं डर रहे, वो भी सामने आ जाएगा, वो भी सामने आ जाएगा कि कितने लोग आएँगे।
कल जनता मैदान में उतरो, जनता को बोलो कि बंद मत करो, मैदान में उतरो और जनता को बंद मत करो।
कोई भी कोई भी व्यापारी आपके साथ नहीं आएगा, कोई भी किसान आपके साथ नहीं आएगा।
वैसा सीए में अरे छोड़ो मेरी बात,
ये तो कल आपको दिखाई दे जाएगा, एक भी किसान आपका साथ नहीं देगा, कोई भी, भी व्यापारी आपके साथ नहीं आएगा।
हाँ कल मालूम हो जाएगा, बिल्कुल कल मालूम हो जाएगा, कल आपको मालूम हो जाएगा, कल मालूम हो जाएगा कितने होगा।
तो आपके क्योंकि इनके इनको जो है ना सरकार ने जो किया है वो साठ सालों में दूसरी सरकारों ने नहीं किया है।
जिस चूल्हे की अपन बात बात कर रहे हैं, अभी परसों ही एक अखबार में साल में बारह चूल्हे के जगह अब सिर्फ़ तीन तीन सिलेंडर से ज़्यादा लोग नहीं ले सक रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कितने दाम बढ़ा दिए हैं। तो ये सब स्टैटिस्टिक्स आ रहा है, उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है? एनएसएस का स्टैटिस्टिक्स गलत है, एपीओ का स्टैटिस्टिक्स गलत है, हम नई तरह से स्टैटिस्टिक्स कलेक्ट करेंगे। भाई आपको बात जचती नहीं है, पिछले सत्तर साल से ये लोग स्टैटिस्टिक्स जमा कर रहे हैं, किसी सरकार ने उनको चैलेंज नहीं किया, लेकिन आप लोग मानते नहीं हो क्यों? वो सच बताते हैं। हमने कहा डीमोनेटाइजेशन का हिसाब दीजिए, तीन साल हो गए, प्राइम मिनिस्टर और उनके सभी मंत्री चुप्पी साधे हुए हैं, हिसाब ही नहीं दे रहे कितना काला पैसा निकला, कितने जाली नोट निकले, टेररिज्म बंद होने वाला था उसका क्या हुआ, नक्सलिज्म बंद होने वाला था उसका क्या हुआ, हिसाब दो बोल रहे हैं तो हिसाब भी नहीं दे रहे हैं। हिसाब नहीं देने की बात ही ऐसी है कि बातें नहीं कर सकते।
टेररिज्म की बात आपने टेररिज्म की बात करी है, आज हम आज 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 है ना, आज मोदी सरकार में टेररिज्म सिमट चुका है।
देश का इतना बड़ा नुकसान किया है एक डिमोनेटाइजेशन ने कि बस देश को खत्म कर दिया है।
टेररिज्म जो जो दिल्ली क्या पूरे देश में जो जहाँ धमाके हो रहे थे आज खत्म हो चुका है।
अरे फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर जी पूरे दुनिया में क्यों घूम रहे हैं?
आज कश्मीर में, आज कश्मीर में भी नहीं रखा।
पूरे हमारे दुनिया में, अरे भाई हमारे फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर जी, हमारे प्राइम मिनिस्टर जी का कोई भी एग्रीमेंट खोल के देखिए, चाइना से लेकर अमेरिका तक सब जगह टेररिज्म की बात करते हैं।
आपके टाइम आपने देखा होगा पिछली सरकारों के टाइम क्या हाल था, जगह जगह धमाके हो रहे थे। और नो, नोटबंदी की सब, सब सबसे बड़ी नोटबंदी यही आपके लिए जो है ना घातक हुई है। नोटबंदी आप लोगों के लिए घातक हुई है। जो आप दो नंबर के नोट चला रहे थे आपको उसका सपोर्ट मिल रहा था।
हाँ उसी लिए उसी लिए अमित शाह के बेटे की फैक्ट्री सब दाम कीमत बढ़ गई है।
वो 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 आप अमित शाह की फैक्ट्री कहीं कुछ नहीं है, एक भी परसेंट नहीं है।
अरे फैक्ट्री छोड़ दिया, अमित शाह के बेटे का हिसाब मांगा है, अमित शाह के बेटे का हिसाब मांगने वाले के ऊपर केस की जाती है।
आप है तो प्रूफ करके बताएँ, कहीं नहीं है। वो आपके आपके एक्सपोज हो चुके हैं, आपके नेता एक्सपोज हो चुके हैं, जिन्हों जिनके पास जो धन था वो जो है ना ब्लैक मनी थी वो सब खत्म हो गई।
इतना पैसा आया कहां से पूछने के लिए? अरे कितना ब्लैक मनी निकला?
इसलिए बिलबिला रहे हैं, इसलिए बिलबिला रहे हैं, इसलिए बिलबिला रहे हैं कि काला
21 परसेंट हो गई, 18 परसेंट से 21 परसेंट ब्लैक मनी बढ़ गई। हम
Captain
धन तो आपका
नहीं कहते, पेपर
captain I Singh ji,
खत्म।
कहता है।
captain I Singh ji, किसानों का भी बंद में सहयोग है, 300 से ज्यादा ऐसे संगठन हैं जो इस बंद में शामिल हैं। ये, ये, ये आपको जानकारी होगी।
किसान
दूध और सब्-, सब्जी तक की सप्लाई बंद होगी, तेल सेक्टर इसमें है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर इसमें है।
नहीं जा आ,
मैं आपसे जानना चाहता हूं, इसमें 25 करोड़ लोगों के शामिल होने की बात कही गई है, क्या इसके लिए आप तैयार हैं?
पंकज जी, तैयार सरकार हरदम रहती है, हर काम के लिए सरकार तैयार रहती है, मगर आप भी कल देख लेना, ये 25 करोड़ की कह रहे हैं ना कोई किसान आएगा। किसान के लिए जो मोदी सरकार ने किया है आज दिन तक किसी सरकार ने 60 साल में नहीं किया है, ठीक है ना। ऐसे ही अन्य सेक्टर हैं उनके लिए जो मोदी जी ने किया है किसी ने नहीं किया है। आज हमने जो हाईवे बनाए के दिए हैं ट्रांसपोर्टरों के लिए, ऐसे हाईवे कभी नहीं हुए थे। आज उनको जो है ना हर चीज से जो है ना उनकी बचत हो रही है। अगर गाड़ी आज जो उनकी गाड़ी एक महीने में पहुंचती थी कलकत्ता जाके, वो आज दो दिन में पहुंच रही है, तीन दिन में पहुंच रही है।
जी
तो जो जो आज हमारी सरकार ने करके दिया है, हाईवे बना के दिए, हर किस हर क्षेत्र के लिए जो है ना बेनिफिट दिया है।
नहीं, फिर ये चीजें हो चुकी हैं, नहीं अच्छी बात है, आपने किया है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये 350 संगठनों को दिक्कत कहाँ है? ये तो, ये तो ऐलान कर चुके थे, कब तक टाइम दे दिया, 6 महीने का, 3 महीने का, बोला इसके बाद हम ये स्टैंड लेंगे।
हाँ, इनको दिक्कत
बालकृष्ण जी, ये दिक्कत है कहां पे, ये बताइएगा आप, आप बेहतर बताएंगे और आप जवाब दीजिएगा उनको, उनको जवाब दीजिए, मुझे जवाब नहीं चाहिए,
देखिए देखिए देखिए, आप हम लोगों ने हम लोग हम
इन
विपक्षी पार्टियां जवाब मांग रही
हम लोगों को
इन इन, इन पंकज
है उनको दीजिए, जनता
आंकड़े से
जी
को जवाब दीजिए।
हम लोगों को आंकड़े आंकड़े से बात करनी चाहिए।
पंकज जी इनको दिक्कत ये इनको दिक्कत ये है इन,
हमारी दिक्कत का सवाल नहीं, आंकड़े बोल रहे हैं, आंकड़े बता रहे हैं कि हमारी वृद्धि जो है किसान के क्षेत्र में, जिसको हम एग्रीकल्चर कहते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में सबसे कम हो रही है। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये आंकड़े बता रहे हैं और गवर्नमेंट उसके बारे में कुछ नहीं कर सकती।
नहीं किसान किस आंक आंक आंकड़े ही हम बता रहे हैं कि किसान की ग्रोथ हर जगह बढ़ी है, किसान की ग्रोथ हर जगह बढ़ी है, किसान को बीमा योजना हमने दी है, किसान को हमने हर तरह खा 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 आपके टाइम में किसान को खाद बीज खाद बीज नहीं मिलता था।
एक से एक से एक मिसाल मैं देता हूं, बजट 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 में जुलाई में बजट में जुलाई में, अरे वो बीमा योजना तो बीमा योजना तो बीमा बीमा कंपनियों को पैसा देने के लिए स्कीम बनाई है आपने, किसान को कुछ नहीं मिल रहा है।
आज हमारे हम, आज मोदी सरकार के टाइम खाद बीज तुरंत मिल रहा है। आपके टाइम चार चार महीने महीने लाइन लगाता था और फैक्ट्रियों पे खड़ा रहता था, किसान को खाद उपलब्ध नहीं होती थी।
अरे छोड़ो, अरे जो किसानों को जाके पूछिए, किसानों को पूछिए, किसानों को जाके पूछिए भाई।
आज हमारे यहाँ किसान को सर्कुलर खाद मिल रही है, किसानों को किसानों को हर किसान का बीमा योजना किया है।
अरे मुझे तो हंसी आ रही है इस बात की, इत, इतनी बात हम हम देश के जन,
आज किसानों को हर तरह से हमने संपन्न बनाया है और आगे भी बनाते रहेंगे। आप किसान की बात तो कह ही नहीं सकते, और ये आप कल देख लेना कि किसान आपके साथ कितना है कितना नहीं है।
मैं मैं सिंह साहब को यही कहूंगा कि आप सिर्फ हमारे आप, आपके खुद फाइनेंस मिनिस्टर को जाके मिलिए और उनको एक सीधा एक सीधा साधा सवाल हमारे फाइनेंस मिनिस्टर को पूछिए कि आपने जुलाई में बजट किया, बजट ये कहा कि हमने बहुत अच्छा बजट किया है, देश की तरक्की होगी, लेकिन बजट में जितने कुछ किया था हर महीने में सबको वापस ले गए, टैक्स वापस लिया, सब वापस ले लिया, क्योंकि अर्थव्यवस्था इतनी बिगड़ चुकी है, इतनी बिगड़ चुकी है कि उनको अब एक, एक सौ, हम सौ करोड़ से ज्यादा पैसा खर्च करेंगे, नई नई स्कीम लाइए, बताना पड़ेगा।
कहने से कुछ नहीं होता। जो किसान के लिए हमने किया है वो कोई कर नहीं सकता है। मोदी सरकार ने जो किसानों के लिए सोचा आज दिन तक किसी ने सोचा नहीं है।
अगर इतनी अच्छी स्कीम वो ला रहे हैं, देश में खुशहाली है, तो फिर बजट क्यों वापस लिया भाई? बजट में टैक्सेशन क्यों वापस लिया भाई? बैंक जो डूब रहे थे उनको मिलाकर और कुछ गड़बड़ घोटाला क्यों कर रहे हैं भाई? ये हम पूछना चाहते हैं। अगर सब अच्छा है तो बजट को डाम पकड़ के रखिए, बोलिए डम के चौके डंके के चोट पर कि अर्थव्यवस्था अच्छी चल रही है।
आ, आ, किस किसी किस किसी बैंक को कि, कोई बैंक नहीं डूबा है आज दिन तक। बैंक को जो बैंक है जो थोड़ा चल भी रही घाटे में चल भी रही थी उनको उबारा गया है, ठीक है ना, उनको उबारा गया है।
आपके अर्थमंत्री को ही देखिए, हर तीन महीने के बाद आके भाषण करना पड़ रहा है।
और आप जो है ना ये कह रहे हैं बिल्कुल गलत कह रहे हैं, ठीक है, ये कोई आंकड़े नहीं है ऐसे।
अरे क्या गलत कह रहा हूं? कॉर्पोरेट टैक्स कम किया, 26% से 17% पे लाया, ये सब पूरे दुनिया को मालूम है।
तो ये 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 जनता ये, ये, जन, ये जनता ज, ये तो ये तो जन, जनता को फायदा दिया, इसमें क्या फर्क है?
अगर तरक्की हो रही तो क्यों कर रहा है? जीएसटी के बारे में हर रोज कुदिया मारी जा रही है।
अगर दिया तो जनता को फायदा दिया।
क्या जनता को फायदा दिया? वो कॉर्पोरेट लोगों को फायदा किया, कॉर्पोरेट और जनता में फर्क है, ये समझ लो।
ढाई जो पहले जो जो टैक्स के दायरे में ढाई लाख रखा था, आज पांच लाख कर दिया है। आज पांच लाख तक आपको कोई जो है ना इनकम टैक्स और उसके दायरे में नहीं आ रहे, आप ढाई लाख से आपको बढ़ा के कर दिया।
अरे लेकिन सबको फॉर्म भरने लगा रहे हैं, लोगों को पूछिए।
तो आप जनता को इस सरकार ने जो दिया है, दूसरी सरकारों ने साठ साल में नहीं दिया।
अरे दूसरे सरकारों ने 60 साल में क्या किया इसकी बात नहीं कर रहे हैं, आपके सरकार ने 5 साल में क्या गुल खिलाया उसकी बात चल रही है। वो पुराने हिसाब में मत दौड़ो।
हमारी सरकार ने जो किया है तभी जनता ने हमें दोबारा फिर मौका दिया है। हम और तीसरी बार जब और तीसरी बार भी जनता सिर्फ हमारा ही नाम ले रही है और अन्य को नहीं ले रही है।
अरे मौका दिया है तो वो धर्म के, वो आपको लोगों को गुमराह करके। अरे अभी उसीलिए महाराष्ट्र में आपको अकाल दिया, झारखंड में से अकाल दिया, हरियाणा में बच गए जो लोगों को खिलाफ खड़े थे उनको साथ में लेके बच गए, गोवा में आपको अकाल दिया था, खरीद फोकरी करके आ गए, मणिपुर में भी वही किया, सब जगह जनता आपकी छुट्टी कर रही है, उसके लिए डर गए आप।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र में आज भी हम बड़ी पार्टी है, महाराष्ट्र में आज भी हम बड़ी पार्टी, झारखंड में हम आज भी बड़ी पार्टी है।
बड़ी छोटी का सवाल नहीं है, राज में है क्या?
वोट परसेंट हमारा झारखंड में सबसे ज्यादा है, पार्टी हम वहां बड़ी है।
अरे लेकिन राज है क्या? वो आदिवासी बेचारे अपने जमीन गई बोल के रो रहे थे, नौकरियां गई बोल के रो रहे थे, और आपके हमारे प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर जाके उनको बोल रहे थे कि हमने CAA किया, हम एनआरसी लाने वाले हैं, उसके लिए वोट दो। वो आदिवासी बोले हमको इससे क्या लेना देना है भाई, हमको हमारी रोजी रोटी का सवाल है, उसके लिए उन्होंने उनको गिरा दिया, सब आदिवासी में हार गए।
आप गलत कह रहे, आप गलत कह रहे, आप गलत कह रहे। ला, ये ये CAA के बाद ही जो वहां के तीन जो चुनाव हुए हैं वो ती, तीनों में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है।
ये क्या चक्कर है भाई? उसीलिए मुख्यमंत्री हार गए, उसीलिए मुख्यमंत्री हार गए, उसीलिए मुख्यमंत्री हार गए जी।
आप ये देखिए, ती, तीन दौर का चुनाव जो उसके बाद हुआ है उसमें सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है जो CAA के बाद।
बढ़ गए, बाकी सब छोड़ दो। अरे मुख्यमंत्री हार गए ना, लेकिन मुख्यमंत्री क्यों हारे बताओ मेरे को, इतना अच्छा काम चल रहा है।
अरे ये तो इंदिरा गांधी भी चुनाव हारी थी, इससे क्या बात है?
अरे मगर इंदिरा गांधी तो गलत, इंदिरा गांधी तो इमरजेंसी लाके गलत काम की थी, इंदिरा गांधी गलत काम की थी इमरजेंसी लाके।
ये तो इंदिरा गांधी भी चुनाव हारी थी, हारने का कोई मतलब थोड़ा ही है, हारने का इससे मतलब नहीं है। वोट CAA के एनआरसी, एनआरसी के बाद बोलने के बाद हमारी वोटिंग परसेंट बढ़ी और तीन
आपने, आपने तो बहुत अच्छा काम किया है बोल रहे थे ना, बहुत सीट हार गए, सरकार चली गई।
सरकार का सरकार क्या चलेगी, हम सबसे बड़ी पार्टी है।
अरे लेकिन मैं ये समझता हूं कि झारखंड का स्टेट इलेक्शन का और CAA और का एनआरसी का सवाल कहां है?
कैप्टन आई सिंह जी, बालकृष्ण जी, बस झारखंड का चुनाव, आने वाला दिल्ली चुनाव, चुनाव में जीत कैसे हो, अपना वोट बैंक कैसे बढ़े, बस यहीं तक ही सीमित रह गई सियासी पार्टियां, ऐसा लगता है, ऐसा लगता है सर।
देखिए सवाल वो नहीं है, सवाल सियासी पा-, सियासी पार्टियां वोट नहीं मांगेंगी तो कौन मांगेगा?
हम्म
कोई यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर मांगेगा या आईएएस ऑफिसर मांगेगा?
जी, बेस बेस अगर 300, 300 से ज्यादा संगठन सर सड़क पर उतर रहे हैं, भारत बंद का आह्वान कर रहे हैं, तो वोट को किस, कि, किससे वोट मांग रहे हैं?
जो जिनका काम है वो करेंगे। सवाल यह है, सवाल यह है कि मैं, हम चुनाव की बात नहीं कर रहे थे,
इतने संगठन, इतने संगठनों से जुड़े लोग,
ये
ये
बैंक बंद
ये अब अब अब
सब संगठन इलेक्शन
रहेंगे, किसी को
ये
लड़ाने वाले नहीं है।
चिंता है कल एटीएम में
ये ये सब बिलबिलाए हुए
आप समझ लीजिए,
पैसा नहीं होगा?
हैं, ये सब
ये किस,
किसी को पता है
बिलबिलाए हुए हैं,
ये
कि
उन्हें लग रहा है कि अब हम
300,
कल सुबह दूध नहीं पहुंचेगा?
हर जगह से खत्म हो चुके हैं।
ये 300 किसानों की संगठन है, ये
नहीं
ये सब अब इन,
300 किसानों के संगठन है और जो मजदूर संगठन है वो इलेक्शन नहीं लड़ाते, आप इसको समझ लीजिए। वो लोग हड़ताल पे जा रहे हैं।
सर, वोट, सर वोट तो
आप
और
करता है ना,
300 संगठन का कतई नाम ना लें, वो
जिनको, जो लोग मजदूरों के
मजदूर भी वोट
एक भी शामिल नहीं
खिलाफ, जो लोग
करता है, किसान भी
हो रहे आपके
मजदूरों के
वोट करता है,
में।
साथ है,
दूध वाला भी वोट करता है।
एक भी
जो
बहुत बहुत
शामिल नहीं हो रहा है किसानों के लिए।
मजदूरों के साथ
शुक्रिया, समय का अभाव
हम तो फिर
है।
है, माफी चाहता हूं आप दोनों को रोक रहा हूं।
वही कहना चाहते हैं किसानों।
कैप्टन आई सिंह जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और बालकृष्ण जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में आने के लिए। वोट हर कोई डालता है साहब, उसमें मजदूर भी होता है, किसान भी होता है, दूध वाला, सब्जी वाला, हर कोई होता है। ये ट्रेड यूनियन से जुड़े लोग वोट डालते हैं, वोट डालकर सरकार चुनते हैं। उसके बाद जब उनके मन मुताबिक जैसे वो चाहते हैं, उनको दिक्कतें आती हैं, उन समस्याओं का निवारण नहीं होता, तो वो भारत बंद का आह्वान करते हैं। 300 से ज्यादा संगठन है, बैंक सेक्टर से लेकर जो पब्लिक सेक्टर है ना, वो पूरा का पूरा चरमरा जाएगा अगर ये हड़ताल कामयाब होती है। आम आदमी का जीना दूभर हो जाएगा, दूध नहीं पहुंचेगा, सब्जी नहीं पहुंचेगी और तमाम चीजें, ट्रांसपोर्ट इधर से उधर आदमी जाएगा कैसे, इस पर चर्चा होनी चाहिए ना। यहां तो प्रदर्शन होता है, प्रदर्शन को और ज्यादा आग दी जाती है, हवा दी जाती है, सपोर्ट किया जाता है, नहीं जी यहां से ऐसा कर दीजिए तो ऐसा हो जाएगा। हाल ही में जो प्रदर्शन इस देश में हुए, जो नुकसान हुआ, उसकी भरपाई कौन करेगा, कब उसकी भरपाई होगी, ये कोई नहीं बताएगा। फेस टू फेस में आज इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए R9 टीवी।